नमस्कार दोस्तों आपके अपने टूप चैनल घंश्याम बाबा सर पमित्र में आप सभी का स्वागत दोस्तों आज कर रश्कुकाल दोस्तों मुझे हरजनपुर मिस्तर से मिला हुआ है जो कि दोस्तों यहां पर एक घर में कोई जरीला साप देखा गया है और जैसा कि आप लोग दिख सकते हैं जगे पर हम पहुँच चुके हैं और चलकर अब देखते हैं कौन सा साफ है वो तो दोस्तों वीडियो में आप लोग बने रहे हैं आप लोग को निकाल कर दिखाते हैं कर दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं एक इंडियान स्पर्टिकल कोबरा इसके अंदर दोस्तों समाल के समाल के हाथ बचाना हाथ बचाना अंदर जा रहा है कि छोड़ना मत मुड़ी दबा के रखना कि आराम आरम से निकारो मुडियों करे रहूं है दोन्किया पकर दोन्किया पकर दोन्किया पकर्टलिया मत वूपलत दुपल आज़गं कि अपर अमाराथ जाहे बज्जाया है कि अठीम सोके लिए पिज्चा को तुर्च करें कि आगे आगे में अनला बोटें के परें लोगों हाव इस अथे अशराइब अझ्याइब आगे अजरा प्र्सकते भी आगे ए अँट्ट्रें ुब्सक्तावी आगे आगे हैं और दोस्तों आप देख सकते हैं इंडियन इस पैटिकल कोब्रा काफी दोस्तों डेंजर है आप देख सकते हैं उस दिवाल में दोस्तों यह लटका हुआ था दो दिवाल के बीच में इसको दोस्तों देख सकते हैं फानली पकर लिया गया है और काफी मेनत करने के बाद दोस् समाल के उतरना समाल के चोट मत खाना तो चलिए दोस्तों इसको पकर लिया गया है अब इसको लेकर चलते हैं बाहर इसके बारे में थोड़ी बहुत और जानकारी ठंड है ना ठंड है ना ज्यादा बहुत ज्यादा दोस्तों ठंड पड़ रहा है इसके अंदर ठंड से बुरा इसको तो पाया जाए दोस्तों हम अपनी जान की ना परवाह करते हो दोस्तों इस बेजुबान को बचा रहे हैं आप लोग देख सकते हैं कहां चोट लग गया दिखाओ नहीं लग गया रगड़ बताओ बताओ दोस्तों देख सकते इसको बचाने के लिए हाठ डालके निकालना पड़ा दोस्तों इसको आप देख सकते दो घर के लोग गाओं के लोग है दोस्तों यहां पर जुटे हुए हैं एक बेजुबान को मारा नहीं बचा लिए क्योंकि दोस्तों मालिक ने दिया नाम की चीज इनसानों में दे रखा है इसलिए सांपों को बचाना चाहिए पर इसको बचा लिया है यहां बारो बारो यहां रखो मचीद लगाओ यहां मचीद लगाओ अगर आप लोग दोस्तों हमारे यटूब चैनल पे नगर नय हैं अगर ऐसा वीडियो देखना चाहते हैं तो दोस्तों यटूब चैनल को forget कर ले हमारे यटूब चैनल का नाम है घंषियाम बाबासर्पमित्र हम लोग दोस्तों बस्ती से भी करते हैं और आप देख सकते हैं इस बेजुबान को हमने बचा लिया है और इसके अंदर दोस्तों नीरो टोक्सिन नामक जहर पाय जाता है और दोस्तों तकरीबने तीन से चार फुट का साफ है और आपने देखा किस परकार से यह दिवाल के दो दिवाल के बीच में जो मौका था उसी में दोस्तों लटका हुआ था यह तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इसको कवडा बार करके दोस्तों तपा रहें ठंडी दोस्तों बहुत ज्यादा पढ़ रहा है जनवरी महीना है दोस्तों ठंड बहुत ज्यादा पढ़ रहा है इसलिए पहले इनको पकर गर के हम कोड़ा तपाते हैं ताकि जो इनको ठंडी लगा है वो ठंडी दूर हो जाए अगर दोस्तो ये गर्मी रहता ना तो ऐसा पकरने में नहीं आता ये पूरा फोंफो करके पूरा अग्दम खड़ा हो जाता लेकिन ठंड से दोस्तो पूरा बेहाल है ये और आप लोग देख सकते हैं इसको हमने बचा लिया है और एक चीजा और कहना चाहूंगा दोस्तो इनसान हो या जानवर ठंडी सबको लगता है हम दोस्तो इतने ठंडी में कुडुक हो जाते हैं बचा रही है तो बेजुबान जानवर है यह हमारे पारिया वडर मित्र है इनको बचाना चाहिए तो इसी के साथ दोस्तो इसको आप कर देते हैं पैक बिना समय गमाए तो चलिए दोस्तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं इसको जोरी के अंदर पैक कर दे रहे हैं और इनको थोड़ा बहुत दोस्तो कोड़ा तफा करके हमने अब इनको पैक किया जा रहा है तो सही सलामत दोस्तो यह बोरी के अंदर जा चुके हैं और मिलते हैं दोस्तो फिर नेक्स वीडियो में फिर किसी जंतों को बचाते हुए फिर किसी जंतों को छोड़ते हुए दोस्तों अगर आप लोग को वीडिया अच्छा लगा होगा और तो अपनी कॉमेंट में अपनी राय जरूर कॉमेंट करें नमस्कार जैहिंज जैबारा दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा सेर करें खेत खलियान खुला मैदान दोस्तों आप सब देख सकते हैं पीछे और दोस्तों यही वो घर है जिस घर में हमने कोबरा साप को पकड़ा है यह भाई साप खड़े हैं मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स वीडियो में